हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके और हमारे चैनल aaj ka swad में। तो फ्रेंड्स, aaj ka swad में हम बनाने वाले हैं, क्या बनाने वाले हैं आराध्या?
अंडे की भुर्जी।
भुर्जी। हाँ, हम लोग डिफरेंट स्टाइल में बनाएंगे, जैसे नॉर्मली हम लोग बनाते हैं वैसे नहीं बनाना है, हम लोग अलग तरीके से बनाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो लास्ट तक देखिएगा। और क्या करना है आराध्या? लाइक,
लाइक,
शेयर और सब्सक्राइब।
गाई।
हाँ, तो प्लीज़ लाइक लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और जो लोग नए हैं वो बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, जिससे कि आप सब तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो लास्ट तक देखिएगा, सपोर्ट बनाए रखिए। और चलिए फटाफट से चलते हैं किचन में और देखते हैं अंडे की भुर्जी हम कैसे बना रहे हैं। तुमको खाना है? हम्म, चलो ठीक है।
छोटा वाला मेरा है।
छोटा वाला आपका है?
हाँ।
किस में बनाना है?
हाँ।
उसमें बनाना है?
हाँ।
अच्छा, शूट हम लोग किससे करते हैं? कैमरा कहाँ लगाते हैं? किससे, किस पर लगाते हैं कैमरा?
इसमें।
अच्छा, स्टैंड पर लगाते हैं। अच्छा चलो, बहुत अच्छी बात है। आपको भी करना है ना शूट, आप भी बड़े हो जाओ फटाफट से, आप कैमरा पकड़ना, ठीक है? फिर हम लोग स्टैंड हटा देंगे, ठीक है? बोल दो, बोल दो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।
ठीक है। फिर का करिए, फिर का करिए।
ओके, बोलो बाय।
ओके बाय।
चलो किचन में चले।
हाँ।
बोलो
किचन में चले।
तो फ्रेंड्स, यहाँ हमने चढ़ा लिया है पैन। पैन में हम डालेंगे आधा चट छोटा चम्मच ऑयल। ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तक ऑयल हमारा गर्म हो रहा है, यहाँ पे हम ले लेंगे थ्री एग। यहाँ पे मैंने तीन एग लिया है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एग को अच्छे से फोड़ लिया है। फोड़ने के बाद हम इसे नमक डालकर अच्छे से फेंट लेंगे। जितना फेंटेंगे उतना अच्छा है। तो अब हम इसमें ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, ऑयल में हम डाल लेंगे हमारा ये फेंटा हुआ अंडा। इसे हम ना चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। इसे ऑमलेट नहीं बनाना है, इसकी भुर्जी बनाना है, तो अच्छे से हम चलाते हुए इसे टुकड़ों में कर लेंगे। ये अपने आप कुछ टुकड़ों में हो जाएंगे। तो इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे, देखिए चला लेंगे। तो ये जब जैसे जैसे आप चलाते जाएंगे वैसे वैसे ये टूटते जाएंगे। तो इसे आपको हाथों को रोकना नहीं है, नॉन स्टॉप आप चलाते रहिए, ये टूटते जाएंगे। देखिए ये हमारा कुछ इस तरीके से हो चुका है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। तो इसे हम अच्छे से पूरा पैन हमने साफ़ कर लेना है, बिकॉज़ आगे का प्रोसीजर हम इसी में करने वाले हैं, मांजने वाजने का झंझट नहीं चाहिए। <laughs> अब हम इसमें डाल लेंगे ऑयल। यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच ऑयल डाल लिया है, उसमें मैंने एक छोटा चम्मच जीरा डाला है। जीरा को अच्छे से हम लाल होने देंगे, यानी कि तड़कने देंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने तीन से चार कलियाँ लहसुन की ले ली थी, जिसे मैंने बारीक काट लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च। तीखा आप अपने अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने तीन मिर्च ली है बारीक कटी हुई। और यहाँ पे दो बड़े साइज़ के प्याज मैंने ले लिए जिसे मैंने बारीक काट लिया है। लहसुन और जो लहसुन और मैंने मिर्च डाली है उसे मैंने अपने नोटिस किया, ज़्यादा मैंने उसे पकाया नहीं है। थोड़ा सा हल्का जो फ्लेवर आता है कच्चापन का वो अच्छा लगता है। अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप थोड़ा सा लाल और कर सकते हैं। तो प्याज को भी मैं कुछ इसी तरीके से रेड कर लूँगी। तो इसे मैं चलाते हुए अच्छे से भून लूँगी। तो देखिए हमारा कुछ प्याज इस तरीके से आ गया है। इसी तरह आपको भी लाल कर लेना है। अगर आप चाहते हैं कि ये और पक जाए तो आप पका सकते हैं, बट ज़रूरत नहीं है, ठीक है इतना भी। अब इसमें हम डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। तो एक बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट मैंने डाला है। अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मैंने टमाटो प्यूरी बना रखी है। टमाटो को आप चाहें तो बारीक कट भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने प्यूरी बना दी है। तो अच्छे से हम इसे मिक्स करते हुए भून लेंगे जब तक ऑयल ना रिलीज़ हो जाए। देखिए थोड़ा थोड़ा ऑयल रिलीज़ होना शुरू हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे ड्राई मसाले। तो एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक, बिल्कुल आपके स्वाद अनुसार आप डालें नमक को, आधा छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर, नहीं हाफ छोटा चम्मच आप डाल दें, बिकॉज़ आप अपने अनुसार कम ज़्यादा तीखा जैसे मैंने बोला आप वैसे डालिए। आप चाहें तो एक छोटा चम्मच डालें या तो हाफ छोटा चम्मच, मैंने हाफ छोटा चम्मच डाला है, आधा छोटा चम्मच डाला है। अच्छे से हम सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास देगी मिर्च या कश्मीरी रेड चिली पाउडर है तो भी आप डाल सकते हैं, उससे कलर थोड़ा और अच्छा आ जाएगा। तो सारी चीज़ों को पकाने के बाद हमने जो अंडे की भुर्जी बना रखी थी वो हम इसमें डाल लेंगे और अच्छे से हम इसे चला लेंगे। तो बस ये हमारा बिल्कुल तैयार है, ज़्यादा इसमें कुछ चाहिए नहीं। और आपको एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं जैसे धनिया पत्ता या कसूरी मेथी, तो आप ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें पानी डाला है, आप ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप पानी डालना चाहें तो डालें, वरना बिल्कुल ऑप्शनल है ये। लेकिन इससे क्या होगा ना कि जब आप रोटी से उठा कर खाएंगे तो वो बिहार और यूपी में कहते हैं कि लटपटार सब्जी टाइप हो जाती है, यानी कि सब्जी में अच्छा थोड़ा सा ग्रेवी टाइप आ जाएगा। तो बस आपको इस स्टेज पे गैस को बंद करना है। तो देखिए पानी को मैंने लगभग सुखा लिया है, बट जो लटपटा जैसे कि मैंने कहा यूपी की भाषा में, तो वो ऐसा हो गया है। तो भुर्जी हमारी बिल्कुल तैयार है। आप चाहें तो रोटी या भाकरी या फिर नान, ऐसे किसी भी चीज़ों से आप खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनकर आया था, तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप सबको हमारी रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए रेसिपी के साथ।